अभी हम सॉल्व करने जा रहे हैं 3.30 question नंबर। ये question पूछा बहुत गया है, आसान सा question है। बोला गया है दो आइडेंटिकल रिंग हैं जिनके एक्सेस कॉमन है, जिनकी रेडियस बराबर है, लेकिन चार्ज अपोजिट पोलरिटी का है, लेकिन इक्वल मैग्नीट्यूड का है। तो इनके सेंटर पे जो पोटेंशियल्स होंगे उनका डिफरेंस क्या होगा। सो अगर मैं 1 पे पोटेंशियल निकालूं तो 1 पे पोटेंशियल क्या आएगा, इस रिंग के खुद के जैसा आ जाएगा, तो क्या लिखा जाएगा रिंग के जैसा potential, Q divide by 4 pi epsilon naught R। लेकिन इस रिंग के वजह से भी तो होगा यहाँ पे। अब इस रिंग के वजह से हर पॉइंट यहाँ पे देखो ऐसा नजर आएगा, ये रिंग का अगर देखा जाए तो ऐसा नजर आएगा, यहाँ से ए हो गया और ये आर हो गया, तो ये वाला लोकेशन क्या हो जाएगा, a square r square power half. मतलब इससे हर पॉइंट इतनी ही डिस्टेंस पे रहेगा। ऐसे सोच के देखो, ऐसे रिंग है और यहाँ मैं देख रहा हूँ तो ये भी ऐसे ही होगा, ये भी ऐसे होगा, ये भी ऐसे होगा। तो इस रिंग की वजह से मैं अगर लिखूँ तो क्या लिखूंगा, Q divide by 4 pi epsilon naught r square plus a square की पावर हाफ। ये ऐसे ही अगर मैं 2 के सेंटर पे निकालने जाऊंगा तो क्या लिखूंगा, minus Q divide by 4 pi epsilon naught r और प्लस का हो जाएगा Q divide by 4 pi epsilon naught r square plus a square की पावर हाफ। निकालना है मुझे पोटेंशियल डिफरेंस 1 एंड 2 के बीच में, तो 1 से 2 को माइनस कर देते हैं तो क्या मिलेगा, 2 टाइम्स, क्योंकि ये भी ये वाला प्लस हो जाएगा फिर ये वाला माइनस हो जाएगा, 2 times Q divide by 4 pi epsilon naught ले लेते हैं कॉमन, और यहाँ पे क्या बचेगा फिर 1 बाई are, और फिर ये क्या हो जाएगा माइनस का 1 by r square plus a square की पावर हाफ। ये आ जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस। अब आप अपने एक डाउट सीधा मुझ तक भेज सकते हैं, चाहे इंस्टा के थ्रू, फेसबुक के थ्रू या फिर व्हाट्सएप के थ्रू। सभी के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं, आप फटाफट जाके वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। और irodov के बाकी सोल्यूशन देखने के लिए इस चैनल को देखते रहिए। तब तक अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई करिए।